नमस्कार मैं हूँ जित्रात रिपाथी शाम के पांच बज़ने वाले हैं ये वक्त आप सभी के बेहत पसंदीदा कारिक्रम दंगल का आज का दंगल काशी से लेकर मत्रा तक मजज़दों के सर्वे को लेकर है वरांसी में काशी ग्यानवापी परिसर की S.I. सर्वे रिपोर्ट सील बंद लिफाफे में अदालत को सौंप दी गई है इस रिपोर्ट में क्या है ये 21 दिसंबर को ही पता चलेगा क्योंकि उसी दिन अदालत पक्षकारों को रिपोर्ट देगी हलांकि मुस्से बख्ष की अपील है कि सर्वे रिपोर्ट के तथ्य सार्वजनिक नहीं किये जाए उधर मुत्रा में श्रेकरिश्टन जन्मभूमी परसर में मौझूद शाही इदगाह मस्जिद में भी कोर्ट कमिशनर से सर्वे कराने के मामले पर इलहबाद हाई कोर्ट में फैस्ता सुरक्षत रखा गया है इसके पहले 14 दिसंबर को इलहबाद हाई कोर्ट ने मुत्रा में कट्रा के शबदेव इलाके में बनी शाही ईदगाह मस्जित के अंदर कोर्ट कमिशनर से सर्वे कराने का आदेश दिया था इस सर्वे में कोर्ट कमिशनर के नाम और अन्य शर्टों पर आज अदालत को फैसा सुनाना है हाला कि मुस्जित पक्ष ने सर्वे रुखाने के लिए सुप्रीम कोर्ट से गुहार लगाई थी लेकिन अदालत ने सर्वे पर रोप नहीं लगाई थी सुप्रीम कोर्ट में नौ जन्वरी को मतरा मामने पर सुनवाई होनी है उससे पहले ही हाई कोट से सर्वे का आदेश आ चुका है ऐसे में कॉंग्रेस पार्थी के ओर से बीजेपी की ध्रुवी करण की सियासत से हो रहे फायदे को लेकर अपनी चिंता जिताई जा रही है वरिष्ट कॉंग्रेस के नेता पीच दम्रम ने कहा है कि मुस्लिम, इसाई, विरोधी, प्रचार और ध्रुवी करण को लेकर वो जादा चिंतित हैं क्योंकि उत्तरी और मध्य भारत में बीजेपी को इसका फायदा मिल रहा है और कॉंग्रेस के पास इसकी काट नहीं है ऐसे में सवाल उठता है कि क्या काशी से लेकर मथुरा तक धर्मसलों पर सर्वे के आदेश से 2024 में बीजेपी को फायदा पहुँचेगा क्या इंसाफ की लडाई में सच, तथ्य और सबूत सामने लाने के लिए सर्वे कराना जरूरी है और क्या सर्वे में निकले सच को देश की जनता से छिपाया जाना चाहिए इंसाफ की लडाई में विए सर्वे जाए इसका खुलासा 21 दसंबर से पहले नहीं हो सकता क्योंकि अदालत से उसी दिन पक्षकारों को रिपोर्ट मिल सकती है हलांकि मुस्लिम पक्षने अपील की है कि रिपोर्ट को सार्वजनिक नहीं किया जाए वारानसी के ग्यानवापी परिसर में मौझूद इमारत के नीचे क्या मंदिर के सबूत है इसकी तलाश में अदालत ने जमीन के नीचे वैग्यानिक तरीके से सर्वे चल का आदेश दिया था वारानसी की जिला अदालत ने 21 जुलाई को वजुखाना वाला हिस्सा छोड़ कर बाकी हिस्सों में ASI के वैग्यानिक सर्वे का आदेश दिया 24 जुलाई से सर्वे शुरू हो गया लेकिन मुस्लिम पक्षकी अर्दी पर सर्वे रोक दिया गया फिर 4 अगस्त को अदालत की इजाज़त से दोबारा सर्वे शुरू हुआ जो 16 नवंबर तक चला खबर है कि इस सर्वे में भी सनातन धर्ण से जुड़े वही परतीक चिन मूर्तियां कलश जैसे सबूत मिले हैं जो इससे पहले हुए सर्वे में सामने आये थे ग्यानवापी के अलावा मतुरा के शिरिकरशन जन्मस्थान परिसर्ब में मौजूद शाही इदगाह मस्जित के अंदर भी ASI सर्वे को लेकर इलहबाद हाई कोट ने आदेश दे रखा है लेकिन सर्वे की शर्तें और कोट कमिशनर तैनाद करने के मामले पर मुस्लिम पक्षकी आपत्ती सुनने के बाद आदालत ने पहले आदेश सुरक्षित रख लिया था हिंदू पक्ष का दावा है कि मतुरा की शाही इदगाह मस्जित भी मंदिर की बुनियात पर ही खड़ी की गई है और अनाधिकर्त पक्ष से समझोता करके उस जमीन पर अवयद कबजा किया गया है ऐसे 18 मुकद्मों पर इलहाबाद हाई कोट में सुनवाई चल रही है आयोध्या से लेकर मतुरा और मतुरा से लेकर काशी तक कोंग्रेस को इसका उचित जबाब देना चाहिए हलांकि तीन राज्यों में हार के बावजूद कॉंग्रेस 140 सीजदी वोट बैंक बने रहने को लेकर चिदंबरम ने उम्मीद भीजेताई है लेकिन ये भी माना है कि एक बार फिर भीजेती के पक्ष में हवा चल चुकी है वारानसी से आशीश शिरिवास्तो और प्रयागराज से पंकर शिरिवास्तो के साथ आज तक गर कई ऐसे सवाल हैं जिसको लेकर बड़ी चर्चा हम करने बाले हैं दंगल में मेहमानों का परच्या आप से करवा देते हैं राशी प्रवक्ता भारते जनता पार्टी के हमारे साथ जुड़े वे हैं तैसीन पुनाबाला जी पॉलिटिकल एनालिस्ट है हमारे साथ मौझूद है वारिस प्रथान साब स्पोक्सपरसन एई-आई-माई-म के हमारे साथ मौझूद है लेकिन इस बीच एक बड़े खबर आ रही है सीधे उसका हम रुक करेंगे मतुरा केस में थोड़ी देर में लहाबाद है कोर्ट का फैसला सामने आना है वो फैसला क्या रहेगा कोर्ट काफिस्टर से सर्वे को लेकर मुसिल्पक्ष की ओर से अपनी बाते रग दी गई है फैसला सुरक्षत रखा जा चुका है कुछी देर में ये फैसला आ सकता है मतुरा को लेकर सभी की निगारती की हुई है क्योंकि एक तरफ अयोध्या को लेकर भव्यराम मंदिर प्रान प्रतिष्टा की तैयारी चल रही है मतुरा को लेकर भी सभी की निगाहें कि आज अपने फैसले में गाथ सर्वे को लेकर इलाहबाद हाई कोर्ट आखर क्या कहता है आशीष चिबास अब हमारे संबाददाता जूचुकी हैं और जाथा जानकारी के साथ आशीष कितना और अंतिजार करना पड़ेगा इस फैसले के लिए देखिज इतना बिलकुन थोड़ा ही इंतिजार करना होगा इस फैसले के लिए क्योंकि जब कोर्ट सर्वे की यानि कोर्ट कमिशनर की जब बात हुई है तब दोनों पक्षाज कोर्ट के अंदर मौजूद थे और उन्हों ने साफ कर दिया जज के सामने जब दलील पेश हुई और जज ने हाला कि इस दोरान मुस्लिम पक्ष ने एक SLP की जिक्र कर दिया औ करते हुए इस थोड़ी देर के लिए इसको पैंडिंग किया है और रिजर्फ कर दिया है इस फैसले को कि आखिर क्या करना है तो यह अभी थोड़ी देर में यह डिसाइड हो जाएगा कि कोट क्या वो SLP की सुनवाई करेगी या नहीं अगर नहीं करेगी तो यानि कि साफ ह हो जाएगा कि जो कोट कमिशनर का फैसला है वो बिल्कुन ही फाइनल हो जाएगा और उसको डेट दीदे आएगी कि इस दिन यह फैसला सुनाया जाएगा यह तो साफ है कोट कमिशनर को लेकर यह बड़ा फैसला जिस पर देश भर के निटाहें लगे हैं पक्ष की अपनी अरीने एंसेंग एडवोकेट जे सुप्रेम को जे पता ही आज का जो आप हेरिंग में थी आज अंदर क्या बातचीत हुई किस तरीके का वो चलता हुई देखें जो अभी लास्ट वीक जो सर्वेप का ओडर आया था उनरेबल हाई कोट का तो जो मुसलिम पक्षया नोंने उस चीज को चालेंज किया है और उन्होंने सुप्रेम कोड के अंदर एक असल पी दाखिल की है हालांकि अभी सुप्रेम कोड के अंदर विंटर वकेशन स्टार्ट हो गई है तो उन्हें किसी भी टाइप का कोई स्टे ओर नहीं मिल पाया मामला भी हेरिंग में नहीं आया तो उस चीज का उन्होंने यहां पे तत्या रखे कि देखिए हमने एसल पे फाइल की है तो कोड में ऑन रिकॉर्ड डायरी नंबर उन्होंने रिकॉर्ड कर आया और दूसरा अभी ट्रांसवर और साना पेंडिंग है इसी चीज को लेकर के कि जो ट्राइल है नोंने मांग किये जिस तरीके से देखिए जो अभी हमारी सर्वे की अप्लिकेशन तो कोड ने मान ली है उस पर फैसला आ गया था और एक अभी बहुत एहम अप्लिकेशन है ओडर 39 में जो हमने इदगा को डिटेंशन की मांग करी है उस पर आज हमने को कहा कि जिसमें उन्होंने जो और है वो रिजर्व कर लिया है जी जी बिलकुल फैसला किसी भी वक्त आ सकता है माननिया ने अपने फैसले को रिजर्व कर लिया है और हमने जो ये डिटेंशन की अप्लिकेशन लगाई है ये एसाई के तथ्यों के अधार पर लगाई है ठीक है अभी तक जो भी आपको आगे जानकारे देंगे फिलाल के लिए आपका बहुत शुक्रिया तैयारिया बहाँ पर पूरी है यकिनन हिंदू पक्ष को अपनी उम्मीदे हैं मुस्लिम पक्ष को अपनी उम्मीदे हैं इन सब की बीच इलहाबाद हाई कोर्ट की और से क्या फैसला आता है इस पर लगातार आज तक की नजर बनी रहेगी खास महमान हमारे साथ जुड़े में चर्चा की हम शुरुबात करेंगे विश्णु जैन जी भी इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं आप ग्यानबापी केस मामले में एड़ोकेट भी हैं और बाकी महमानों का तारूफ में पहले क्या भी आज कोट में दर्ज कराई गई हैं देकि मुझे लगता है कि आज ग्यानबापी केस में आर्केलोजिकल सर्वे की रिपोर्ट फाइल होना इस केस में टर्निंग पॉइंट साबित होगा और अभी तो ये रिपोर्ट सील कवर में फाइल की गई है और सबसे हैरान कर आने वाली बात ही है कि अंजुमन इंतजामिया ने कोट में दर्खास लगाई कि इस रिपोर्ट को पब्लिक ना किया जाए जबकि ऐसा कोई प्रोसीजर सी पी सी में नहीं है हम सब जानते हैं कि कोट की जो हीरिंग होती है वो एक पब्लिक प्रोसीडिंग होती है आज तो ह हम उस दोर में देख रहे हैं जहां पर सुप्रीम कोट के जज्जमेंट का लाइफ टेली कास्ट किया जाता है 370 के मामले में सुप्रीम कोट की पूरे जज्जमेंट डिलिवरी को लाइफ टेली कास्ट किया गया राम मंदिर में बहुत सारी हेरिंग का लाइफ टेली इस दोर में अंजुमन इंतजामिया कह रहा है कि कोर्ट में जो डॉक्मेंट फाइल किया रहे हैं उसको पॉब्लिक ना किया जाए मैं यह पूछना चाहता हूँ सवाल कि अगर उस रिपोर्ट में ऐसा कुछ नहीं है तो उसको पॉब्लिक करने से डर क्या है और सबसे बात कही कि भई इस रिपोर्ट के बारे में बाती ना की जाए मुझे लगता है बहुत सारे फैट अभी हमारे पर मैं आपको बताना चाहता हूँ चित्रा जी गैग ओडर लगवाया गया है 10 अगस्त 2023 को अंजुमन इंतजामिया कोड गई और कहा जो सर्वे में मिल रहा है बताया जाए इसलिए हम नहीं बता सकते हैं आपको कि सर्वे में क्या क्या मिला बहुत सारी चीज़े मिली है पर हम नहीं बता सकते हैं अब जब रिपोर्ट आई है तो कह रहे है रिपोर्ट के बारे मना बताया जाए तो यह सिर्फ और एक कोशिश की जारी जो freedom of speech और expression है उसको रोकने की। वजह ये समझ में आरी कि जब ये रिपोर्ट सामने आएगी तो ये सिद्ध हो जाएगा कि मंदर तोड के मस्जिद बनाई थी। और ये जो तथा कतिद मस्जिद है ये एक हिंदू मंदर के भगना फशेश पे बनी हुई है और मंदर के परिसर को ही मस्जिद के रूप में यूज़ करने का काम किया जा रहा है। ये क्लियर वज़ा है इसलिए वो नहीं चाहते हैं कि ये रिपोर्ट आए वो ये नहीं कह र है जो चार वादनी महिलाओं ने रिपोर्ट के लिए एप्लिकेशन दी ती यहां से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक लड़ाई की थी हमें रिपोर्ट की कापी ही ना दी जाए उनके वकीलों कोई कापी ना दी जाए तो हम रिपोर्ट जो पढ़ेंगे नहीं तो ट्रायल आगे किसे बढ़ेगा उनकी ओर से बार बर हल अफनामे की बात कही जा रही है और उनका ये कहना है कि सील बंद लिफाफे में ही आया और हल अफनामा जो दायर करें सिर्फ उसको ही सौपा जाए और बाहर चीज़ें नहीं आनी चाहिए महौल इससे खराब हो सकता है इस तरह की भ जवापी को लेकर तो इस पर कैसे बढ़ेंगे आप जाता हूं कोट की हेरिंग से कभी भी महल खराब नहीं होता है हम लोग ने राम मंदर में भी कोट की हेरिंग देखिए 2019 में फैसला आया था बहुत शांतिपूर्ण धंग से वह काम हुआ था और भी बहुत सारे मुकदम आपके दवारा में मेरे दवारा तो शांती भंग हो जाएगी मुझे लगता है यह अपने आप में शौकिंग स्टेट्मेंट है दूसरी बात यह है रिपोर्ट का सील कवर में फाइल करने का कोई आदेश नहीं था इस मांग को लेके अंजुवन इंतजाम में सुप्रीम को क्लाइन में तो एक सील कवर में रिपोर्ट जो फाइल करना है वो प्रोसीजर का उलंगन हुआ है और मैं एक बात और कहना चाहता हूं प्लेस वर्शिप एट इसको क्लैरिफाई होगा जब यह रिपोर्ट पढ़ी जाएगी तो जगा का धार्मिक स्वरूप क्या है समझ मे आगे आपसे लूँगी गौरभाटिया जी हमारे साथ जुड़ेवे हैं गौरभाटिया जी लेकिन आब राजनीती के परिद्रिश में में बात करूं तो कहा जा रहा है अयोध्या मत्राकाशी दो हजार चौबीस की जांकी इसको लेकर अब बीजेपी आगे बढ़ रही है पीची दबरम साहब का ये कह रहा है कि ध्रुविकरन करने की कोशिश में एक बार फिर से बीजेपी जोरदार तरीके से लग गई है चित्रा जी देखे मैं समझता हूं यह जो एसाई की रिपोर्ट है इसका स्वागत होना चाहिए और ऐसा प्रतीत होता है कि जो हिंदू पक्ष है उसकी दावे को बहुत बड़ा बल मिलता है क्योंकि जो हिंदू संस्कृती से जुड़ हुए चिन हैं प्रतीक हैं वो सब पाए गए हैं यह आपका चैनल भी दिखा रहा है आज सवाल यह आता है कि अगर सर्वोट त्याले मारनिय उच न्याले और साथ में डिस्टिक कोट तीनों आदेश देते हैं और उसके बाद एक सर्वे होता है ऐसा क्या है जो मुस्लिम पक्ष नहीं चाता की सामने आए क्यों ना दूद का दूद और पानी का पानी हो जाए अगर अकरांताय की गई हैं और चिन मिल रहे हैं कि मंदिर तोड़े गए हैं और हिंदू समाज इतना सहिशनू है उसकी आस्ता कानून में है कि वो कानून के आस्ति जा के अपना हांग रहा है उसमें रोक लगाना द्हंकी देना कानून व्यस्ता ध्वास्त हो जाएगी यह तो प्रवाइब दूसरी बात क्या कानून विवस्ता वाकई ध्वस्त हो जाएगी योगी अधित्यनाजी मुख्यमंत्री है यह टूटी साइकल वाले मुख्यमंत्री नहीं है जब फैसला आया था सर्वोत्याले से भी जी अध्या का हम सब ने देखा कानून विवस्ता बिल्कुल स्वस्त थी ध्वस्त नहीं थी और आगे भी हमें पता है कि अराजक तत्वों से कैसे डील करना है सक्त कारवाई होगी अगर कोई कानून तोड़ेगा तीसरी बड़ी बात जो आदे सर्वोत्याले ने पारित किया है उसमें कहीं नहीं लिखा है कि सील्ड कवर में आप क्यों है रिपोर्ट देंगे तो यह बिल्कुल सही बात अभी मेरे छोटे भाई है विश्तु जैन ने कहीं कि अगर आदेश में नहीं लिखा है तो यह तो जो पेटिशनर है जिसने सूट फाइल किया है उसका हग बनता है कि वो कहके और आप याद करिए जब यह सर्वे का आदेश हुआ था चित्रा जी तो अंजुमन इंतजामिया कमिटी ने क्या कहा था उन्होंने कहा था सर्वे टीम अंदर घुसी ना तो अंदर तो घुस जाएगी बाहर नहीं जा पाईगी लेकिन कानून विवस्ता इतनी बढ़ दीजे वो कह रहे हैं जो एतिहासिक भूल हुई है उसमें सुधार की बहुत जादा जरूरत है और आखर ऐसा क्या है सील बंद लिफाफे में जिसको सार्वजनिक होने से डर रही है ये कमिटी वारिस पठान साहब किस बात का डर देखे लोग जूड बोर रहे हैं चितरा जी जूड बोर रहे हैं लोग ये बीजे पी विश्वा एंदू परिशद ये बजरंग दल ये लोग देश के अंदर एक नफरत का माहल क्रिएट कर रहे हैं ये लोग एक पेंडरास बॉक्स उपन करने की कोशिश करने जो कई साल पहले बंद हो चुका है ये लोग पोलराइजेशन की राजनीती करना चाहते हैं दोहजार चुनाओ के पहले जबके इनको पता था हम तो पहले से बोलते आ रहे थे ना के प्लेशिज ऑ वर्षिवेग नैंटीन नेंटीवन औरेडी लागू हुआ है और एक्जिस्टेंस मे प्लेशिस ऑ वर्षिवेग लाने की मंदशा नियत यही थी कि जो भी मॉन्यूमेंट रिलीजिस प्लेशिज 15 ऑगस्ट 1947 के पहले है उसका आप नेचर और करेक्टर को चेंज नहीं कर सकते जब साफ उसमें तैय कर दिया गया था तो उसके बाद क्यों इन लोगों को लाने क यह एविडेंस निये जो यह बताता है कि मंदिर को तोड़के कभी मस्जिद बनाई गई यह कोई यूनानी मस्दिरों ने बोला थे उसके बाद में यहां तक बोला के कोई एविडेंस हमारे पास निये कि अंदे वहां पे नीचे मुर्तियां प्रकट हुई बगर फिर भी इताला खोला कॉंगरेस के राज में फिर बोल दिया रात के अंदर बोल दिया प्रकट हो गई और एक हलफ नामा दाकिल कर दिया कोट में उसके बावजूद धोके से 6 डिसेंबर 1992 को हमारी बाबरी मजजीत को लोगों ने शहीद कर दिया अब हम नहीं चाहते हैं कि हमारी द शाइदगा के सरवे के बिज़े चले गए जबके सबको पता है पुरे देश को 9 जैनुवरी को सुर्वाई हो ली थी फिर बिया बला बाता ही कोट के अंदर जाते हो वहां से ओर लेके आते हो कमिश्टर का क्या आपकी मंद्शा है यह आपको पार्लामेंट का जो पास किया वो और उसको मानियता देनी है और यहां बेटके जूट दे कि एक सत्या है जो सच्चा ही सबको माननी होगी जो सुप्रीम कोट ने बावरी मजजित के वक्त भी कहा था कि वहां पर कोई ऐसा पुकता सबुद नहीं के मंदिर को तोड़के मजजित बनाया यह मानिए यह मान का और वहां की जो कृष्टने मूवी ट्रस वाले थे उनके बीच में कोट के जरीए अब आप आज आके मोलोगे करने पचास साल बाग हम उस सेटलमेंट को नहीं मानते उनको अधिकार नहीं ता तो यह सब सिर्फ गलत है और आपको एक दूसरे समोदाए के बीच में लैनड़ बॉल अपके बाद देना क्या गुड़ा है कितनी मरतबा कोट के अंदर सी लैनड़ बॉल अपके बीचल कर लिया जाता है रिपोर्ट थीक है को मुथरा के बारे में जानकारी भी नहीं हो गई और फिर वह हवाला देने है कि कोट के ओर से मामले को सेटल कर लिया था फिर इतने सालों के बाद उसको निकाल कर लाने की क्या जुरूत है देखिये ऐसा है कि मैं OACG की तरह ब्रीफलिस बारिश्टर नहीं हूँ कि मुझे जानकारी ना हो कि कोड क्या अदेश पारिश करते हैं सर्वोध्याले में वरिष्ट दिवक्ता हूं मैं कुछ तथ्य आपको बताता हूं देखिये तर्क देखिये वारिश जी का उसमें विरोधा भास है एक तरफ इन्होंने कहा की एलेक्शन को देख के किया जा रहा है तो मैं इनको याद दिलाऊंगा कि जो अयुद्या का ये ल ये मामला जो है एलेक्शन तो दो हजार चौवेस में हैं लेकिन ये सूट तो बहुत पुराना है इसको एलेक्शन सा ना जोड़े मैं इनको बता दूँ जैसे आप कहते हो ना हमारी बाबरी मस्जद हम भी कहते हैं हमारे राम हमारे शिव भगवान हमारे कृष्ण भगवा और जब कृष्ण भगवान और शिव भगवान की कृपा हो गई जैसे अध्या में नयाय हुआ है वैसे यहां भी नयाय हो जाएगा कम से कम नयाय पालिका में आस्ता किये और एक बड़ी बात कहता हूं चित्रा जी यह देखिए क्या विचित्र बात है कि जहां जहां हिंद अरे अक्रांता नहीं थे तो और क्या थे लड़ू पेड़े लेके आये थे प्यार मुहबत पहला रहे थे यह इतिहास है अगर इतिहास में कोई भूल हुई है मुस्लिम समाज को आच चाहिए कि वह अपनी भूल का सुधार करें कहें हिंदू हमारे भाई हैं उनको उनका हक मिले और तीनों जहां पर हम लोग कह रहे हैं मुकद्वों की बात हो रही है उसी तरह से काशी में और मतुरा में मुसल्मान समाज को आगया आके बिल्लों को उनका हग दे हैं वारिशी इस पर आप अपनी बात के लिए विश्व जैन जी मैं फॉरण आपके पास आ रही हू जूट पे जूट बोले जा रहे हैं ये इन्होंने कहा कि आयो दिया में हमारे साथ नियाई हुआ नई गवरोबाय हमारे साथ नियाई हुआ है हमारे साथ नियाई हुआ है 6 डिसेंबर 1992 के दिन हमारे धोके से बाबरी मस्जिद को शहीद कर दिया गया एफिडेविट फाइ उनों तो युने मंदिर से डिसाइड कर दिया कि यहां पे कोई मंदिर को तोड़के मस्जिद कभी बनाया ही नहीं है युने मंदिर सीजिद था लेकिन अंडर आर्टिकल 142 के तहर सुप्रिम कोट को पावर था उन्होंने ये फैसला दे दिया मगा उसके पहले 1991 का था तब हम किसी भी प्लेस का चेड़ नहीं है ना तो फिर आपको क्या जनुद देश के ना आरजकता का महौल फैले क्यों चाते हो आप इसमें बोलने से मेरी हवास को तो रोक नहीं सकेंगे पब्लिक देखेगी कि अगर सुप्रीम कोट का लॉयर इस तरह से बीच में टक टक कर रहा ह तो आपकी इज़ट जिरो हो जाएगी सुनिये मुझे बोलने दीजिए चितरा जी साफ बात यही है इसलिए जो सेटल इशु हो गए 1968 में जो मसले सेटल हो गए उनको अभी BJP निकालना चाहती है खोलना चाहती है लेकिन आप हम नहीं देंगे भाई एक मस्जीद हम गवा चुके है एक हमारी मस्जीद को आपने जोतर से शहीद कर दिया है अब हम लड़ेंगे लेकिन मामला तो कोट में है यही बात है ठीक है आपने जो सवाल उठाए है मुझे लग रहा है कि हिंदो पक्ष के वकिल हमारे साथ जुड़ेवे हैं उसके बार बार कह रहे हैं कि एक मस्जीद हमने शहीद कर लिया है अब हम किसी और मस्जीद को आप लोगों को देने नहीं देंगे आप लोग लड़ाई अपनी जारी रखें देखे मैं दो तिन बातें बताना चाहता हूँ और यहां पर उन्हों ने एक शब्द प्रयोग किया कि क्या जरुबती इलावाद हाई कोड से ओर लेने की मत्रा के केस में बात कर रहे थे तो पहले मैं उनको बताना चाहता हूँ प्लीज अपने फैक्स ठीक कर लें मत्रा के केस में अभी मेरे पास order आ चुका है जो इलाबाद High Court ने पारित किया है इलाबाद High Court ने अभी इस केस को 11 जनवरी को लगा दिया है और शाहिदगा मजजित को पूरी छूट दिये कि वो सुप्रीम कोर्ट में अपनी बात रखें सुप्रीम कोर्ट में 9 तारिक एक इसका अला करते हुए काम किया जा रहा है और कोई यहां पे कोर्ट से ओर नहीं ले रहा है दोनों लोग अपनी कोर्ट में बात रख रहे हैं इसके बाद कोट अपना जो उच्छी तादेश होता है उपादित कर रही है दूसरी बात मैं कहना चाहता हूं वारिज भाई ने कहा कि सर्वे स से कैसे के सर्वे participar हो जाएगा तो हमारी मुझ्जित शहीत हो जाएगी बहिए मैं पूछना चाहता हूँ व वर्ष़िप एक्ट का बार बार परनसी ने पास किया है उसमें इस पर श्रूप से लिखा हुआ है कि धार्मिक सरूप तैय करने की आजादी देता है प्लेसे ऑफ वर्शी पैक्ट इसके अगेस्ट एंजुमन इंतजा में इलाबाद हाई कोड गया 31 माई 2023 को इलाबाद हाई कोड से भी उनकी याची का खारी जो गई जब मामला सुप्रीम कोड गया तो सुप्रीम कोड ने कहा एक बड़ी खबर के बाद विश्ण जी आप अपनी बात को पूरी कीजिएगा इद्गास सर्वे को लेकर 11 जन्वरी को अगले सुनवाई होगी विश्ण जैन हमारे साथ बैठे बे हैं उन्होंने खुद भी इसके बारे में विस्तार से जानकारी दी है मसड़ा इद्गास सर्वे को लेकर ये बड़ी जानकारी बड़ी खबर इस वक के सामने आ रही है 11 जन्वरी को अबगली सुनवाई होगी उसके बाद ही ये सामने आएगा कि इस पूरे मामले में कोड की और से क्या फैसला किया जाता है मैं चाहूंगी कि विश्तार जैन जी इस खबर के बारे में जराद डीटेल में हमारे दर्शकों को जानकारी दे दें आपके पास पूरी डीटेल जानकारी है इस वाबर मैं पूरी बात बता देता हूँ जब इलाबाद हाई कोड ने आदेश पारित के आड़ोकेट कमिशनर अपॉइंट करने का तो इमीजेटली नेक्स डे पंदरा दिसंबर को शाहिदगा मज़िद सुप्रीम कोड गई और सुप्रीम कोट ने हिईरिंग के दौरां कहा कि आप इलाबाद हाई कोड को बटाएई कि हमारे पास 9 जंवरी को ये मामला लगा हूँआ है मामला जब सुप्रीम कोड नौ जनवरी को सुन ले उसके बाद सुना जाए जबकि टेक्निकल बात ये सुप्रीम कोर्ट ने इलाबाद हाई कोर्ट की प्रोसीडिंग पे इस्टे नहीं लगाया था उसके बाद भी आज मानी इलाबाद हाई कोर्ट में जो पेंडेंसी है उसका ख्याल रखते हुए मामला 11 जनवरी को लगा दिया है अब 11 जनवरी को एड़ुकेट कमिशनर नुक्त होगा और कैसे कैसे कमिशन होगा क्या टैमिंग होगा क्या कॉमपोजिशन होगा ये सारी बाते 11 जनवरी को तैखी जाएंगी तो मैं यहाँ पे सिर्व इतना बताना चाहता हूं वारिस भाई को कि यहाँ पे कोई भी आदमी जल्दी में नहीं है रूल बुक फॉलो करके, सीपीसी को फॉलो करके, समिधान को फॉलो करके जो जस्टिस दिलाने का काम है, वो हम लोग कर रहे हैं, इसलिए इस तरह की आरोप ना लगाएं और यकिनन कोट की ओर से जो फैसला आएगा, वो सभी को माननी भी होगा वारिस पठान जी, बार-बार अविध्या के संदर में आप जिक्र कर रहे हैं लेकिन सभी ने उसका स्वागत भी किया था, जो भी फैसला आया था, मैं आऊंगी आपकी पास दो और महमान बहुत देर से आधे गंटे हो गए है, एक भी टिपड़ी उनकी नहीं हो पाई है तैसीन पुनावाला जी, अब मैं आपके पास आते हुए, विनुत बंसल जी फॉरन आपके पास आऊंगी तैसीन पुनावाला जी, अब तो कॉंग्रेस पार्टी के भी बड़े नेता, पूरु वित्त मंत्रे पीच दम्रम वो भी मानने लगे हैं कि 2024 की हवा बीजेपी की पक्ष में बहरी है, हाला कि अपनी चिंता भी वो जता रहे हैं कि ध्रुवेकरन करके महौल को पूरी तरह से अपने पक्ष में बना लेती है, उत्तर भारत और मध्य भारत में बीजेपी इसकी काट कॉंग्रेस को और विपक आज़ेश के मेंबर्स फार्लिमेंट को पार्लिमेंट से सस्पेंड कर दिया गया है, 92 चित्राजी, हम उस पर डिबेट नहीं कर रहे हैं, माननिया आदर्णिय प्रधान मंत्री आदर्निय ग्रह मंत्री ने, अब तक इस बात पर पर पार्लिम्ट में कोई नहीं की कोई 92 विपक्ष के MP सस्पेंड हो गए, बीजेपी के MP जिनों ने पास दिया, मनको गिल्टी नहीं मानता हो, लेकिन वो अब तक सस्पेंड नहीं हुए, और हम बात कौन सी कर रहे हैं, कि क्या वहाँ पर एक जमाने में मंदिर था या मस्जिद था, वो लोगों की आस्था की बा कासिंग बिलारने वाल है, जो भी आपके दर्शक इस शो को देख रहे हैं, जो डिल्स बनाते, ट्वीट करते वगएर चीज करते, सरकार के पास पूरा अधिकार होगा, किसी के भी अकाउंट को बन कर दे, पूरा अधिकार होगा, हमें डिक्टेटेशिप की तरफ जा रहे उसमें चर्चा नहीं हो दी है, तो इस पोलराइजेशन से किसको फाइदा हो रहा है, दूसरी बात हम करते है, अगर नहां पर आपको मंदर बनाना है, या जो भी है, तो आप वो 1991 POW Act को खारिच कर दीजे, पारलिमन्ट के पास पूरा अधिकार है, भाजपा के पास भहुमत है, दोनों हाउस में बहुमत है, आप उस Act को समाप कर दीजे, कहें रखे उस Act को, प्लीज उस Act को समाप कर दीजे, लेकिन मेरा एक सवाल है, आज आप कितने मंदिरों पर, कितने मस्जिदों पर हम रुखेगे, दो, तीन, चार, किस century में हम रुखेगे, 10th century, 15th century, 13th century, 5th century, मान ले कल कोई मंदिर, मस्जिद के नीचे कोई मौनिस्ट्री निकलती है, बुद्धिस मौनिस्ट्री, मान लो कल कोई गुरुद्वारा या चर्च के नीचे, कोई tribal worship place निकलता है, कितने जगाओं को हम तोड़ेगे, इसलिए पार्लिमें पने विजदम पे, राम मंदिर के अयोध्या के उस मामले को छोड़ते, बाकि सब मामलोगों का, as per 1947 होगा, और यह act बनाया है, as per 1947 जो वहाँ पर प्रता चलती है, उस प्रता के जाओ साथ चलीगे, और बाकि हम इतियास में नहीं जाएगे, अगर जाना है तो उस act को खतम कर दीजे, सरकार क्यों खतम नहीं क एक बार भी ने दिये टुशायर में ताजी ने, और यह रिपोर्ट की बात करें, सील कवर, सील कवर, सील कवर, सील कवर, सील कवर, तो ASI की रिपोर्ट क्या मुसल्मान पक्ष ने दिया है, हिंदू पक्ष ने, तुनों ना मुसल्मान भायों ने दिया है, हिंदू भायों नाइंटी टू विपक्ष के एंपी सस्पेंडे रे ब्रॉड कास्टिंग बिल से अगर आप रील बनाते सरकार आपके अकाउंट को बंद कर सकती है सोचे हम किस बात पर डिबेट कर रहे हैं गात्मक है वो कामकाज में बाधा पहुंचा रहा है इस वज़े से उनको निलंबित करना जरूरी हो जाता था इस पर हमारे दर्शक छे बजे शाम को डिबेट देख सकते हैं लेकिन फिर मैं आ जाती हूँ जिस मुद्दे पर हम पांच बजे इस वक्त डिबेट कर रहे हैं विनुद बंसल जी लेकिन उन्होंने सवाल तो खड़े किये ना अब कितनी मश्युदों में जाकर आप लोग ढूनते रहेंगे यहां पर भी मंदर था यहां पर भी मंदर था कोई तो एक लेकर तै कि जानी होगी नवगद बंसल जी उन्होंने क्या गलत कहा चित्रा जी पहले नहीं उन्हें में को भुटते बाता हो कार विर्ट घवत देवु इומेड़े कि जहातने में और प्लेस अवरसीप और यह यह कोट करेंगे यह कोट काम में अट कर्णे का दुस्दा हाज कर रहा है आप मुझे पताईए अगर प्लेस बर्शिप अगर लागू होता है वहां पर तो कोट क्यों कमिश्रन ने उप्त करेगा अखिर काड़ प्लेस बर्शिप लागू होता है तो क्यों माननी सर्वों चनले और उस वारे में को डिस्जियन देगा क्या यह बड़ी एक कोट बना है मेरी समद में आता एक बात दूसरी बात यह बार बार उनिश्व शरशट के उसका अगरिमेंट का अभाला दे रहे हैं अब मुझे पता ही आपको होते हैं यह जो जो अपने मुसलमीन पार्टी है या कॉंग्रेस पार्टी है जिसना हमेशा से हिंदुओं का विरोध किया है पार्टी के नाम में मुसलमीन है और को कहते हैं सब्सक्राइच ने का आपका चैनल मुझे लगता है Biz लोगों पर प्रतबंद लगाना चाहिए के बारे में बावर के बारे में किसी भी तरह का दुस्तास करना मानी शर्वोट तिनायले के खिलाप है और इनको उपर करवाई होनी चाहिए ऐसे लोग बना डिवेट के लाइक नहीं है आप देखिए डिवेट का टॉपिक क्या है औ बार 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 बामरबर ओर भर को लेकर चालें यह थीक नहीं है यह देश के माहौल को बरौबां करने कोwelस्त कर रहे हैं और दूसरी की आप देखिए अब मुकतिका समया गया खेंद्गत्र , ज्वाब दुबiver और नहीं पर घो factor कि तो आगस profit अगेकते on और लेन इकी के खड़े रहेंगे तो देश की जनता इनको बख्षे की नहीं और बार बार मुद्दा कोई और है लेकर जा रहे हैं बाबर के पास सुनिये जिनको सम्विधान का सी नहीं मालूम है प्लेशी सो वर्षीप का सेक्शन 3 नहीं मालूम है वो टीवी के उपर बैटके ग्यान दे रहे हैं बड़ा उसकी बात है बहराल मैं इनको तालीम देने का वक्त मेरे पास नहीं है आप किसी और के पास से तालीम देने मैं चित्रा जी से बात कर रहा हूं अपनी आरूप लगा है उस पर जबाद सुन लेते हैं अरे सुनो डरने की क्या बात है मैंने आपकी दुख्ती रख को दबोज डाला चिंता नहीं करो आप जैसे लोग पताता सरकार को के यह लोग हर करा की इस तरह के नटक बाजी करेंगे इसलिए पार्लामेंड बहल है वहां पर सांसक जाते है पार्लामेंड में डिबेट होता है उसके बाद कानून मनता है मैं आपको सिका रहा हूं लाए आप सुनों में अपको सरवे का हो रहा है काशी का क्यूं करा जाए है मालूमें आपको नफरत पहलाने के लिए और उसको अब तक पाड़ा है तो मानती है आप पहले यार कुछ समझ में आता बाता है नहीं यार जाने तो समझ में आएगा एक करके अपनी बात रखेंगे मुझे लगता है एक करके अब धर्शकों की जानकारी के लिए ये जानना ज़रू है क्या होने बाला है अब विश्ण शंकरजान जी उनका ये कहना है कि नफरत थेलाने के लिए ये सारा काम आप लोगों की और से किया जा रहा है और आप भी तो पहुंच जाते हैं हर जगा मैं जवाब ग्यान वापी से लेकर अध्या हो बाकी हिस्सा हो आठीक बिल्कुल जाता हूं और बिल्कुल जाता हूं और आपके चैनल के माद्यम से बहुत जिम्मेदारी से इस देश के वकील होने के नागरे बोलना चाहता अब मैं आपे चित्राजी आपे एक उधारन देना चाता हूं कुछ लुटेरे मवाली डकैत आए उन्होंने एक हजार जगाँ पर कब्जा कर लिया अब जब एक हजार जगाँ पर कब्जा करके हम कहरें किसको वापस किया जाए तो कहरें तीन जगाँ पर बात करो या एक मंदर बाकी जगाव बात ना करो मैं पूछना जाता हूं क्यों भाई क्यों ना बात करें भोष शाला पे आप हवन कुन पर थूपते रहें संस्कृत की रिचाएं मिटारेते रहें तो कोई उसके पर सवाल ना उठाए आप कुतुम मिनार पर लिखे रहें कि सत्ताय जैन मंद कोई बना ना करें पर लात ना तो लिखे रहें पर वजू करते रहें तो नफरत नहीं फैल रही है तो मुझे लगता है कि यह जिस तरह की बाते कर रहे हैं यह इलोजिकल है किसी के घर में बुसके आप उस घर को कब्जा कर ले और जब कब्जा को अटाने की बात आए तो कहें नहीं हम कब्जा को नहीं हटाएंगे क्योंकि आप लेसे दो गर्शी पैटें उसने प्रकाए एक अपने चैनल पर जड़ा हिंदू समाज का दर्द देखिए और जा के भोष्चाला की तरह मंदर देखिए जो इस तरह के संविदाने के पहली पार एक एस और पास हुआ है कि मंदलवार को हिंदू समाज के लोग वहीं पे पूजा करेंगे और फ्राइडे को वहीं पे मुस सवाल पूछी नहीं सकते हैं आप तो वह सवाल पूछ रहे हैं मैं चित्रा जिसका जवाब देना चाहता हूं बड़ तीका जवाब देना चाहता हूं ताज महल को 2005 में यूपी सुनी सेंटल वाबोर्ड ने कैसे वाब प्रॉपर्टी घोशित कर दिया तो 2005 में क्यो जगे पहले क्यों ही जगे शाजाह ने क्यों वाव तो 2005 में गोशित किया एलाबाद है जमीन को यह जोँआ है किसीं थे संपत्त्ति घोशित कर दे और हमें यह आग भी नहीं है कि हम कौट के मादम से लीगल हो अपनी चीज़ सके ठीक है एक लोशिंग को और भाटिया जी आपका चुनकि चुनावी साल है इस वज़े से इन मुद्दे को लेकर क्या बीजेपी जादा तेजी से आगे बढ़ रही है यारो विपक्ष लगा र स्यां में इसके तैसले आएंगे दूसरी बात आप कहे रहेंगे लिमृٹ तो होगी कही चितरा जी जो मूरक जो पाखंडी यह कहता है और कानून में है वो डॉलने का दर्वाजा कि किट आता है तो उससे कहा जाता है की लिमिट होगी और कॉंगरेस पार्टी मैं पूछने जाता हूँ सोनिय गांदी राहुल गांदी ने अयोध्य में भवे रामंदिर आरे कितना चंदा दिया है कभी गए भी है वहाँ पे नहीं जाएंगे क्योंकि वो कहते हैं यह मुस्लिम पार्टी है और प्लेस और वर्षिप एक कर भी बता दू सर्वोत डैले में इस की नज़र बनी रहेगी दंगल में अभी के लिए बस सकता है